नमस्कार, आप देख रहे हैं skynet TV India. पेश आज के मुख्य समाचार। महाकाल मंदिर में 20 दिसंबर से मोबाइल पर बैन लगाया जाएगा। श्री महाकाल मंदिर प्रबंध समिति की बैठक में यह निर्णय लिया गया। समिति अध्यक्ष कलेक्टर आशीष सिंह की अध्यक्षता में सोमवार को बैठक हुई। मंदिर कैंपस में फिल्मी सॉन्ग पर वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर अपलोड करने के मामले बढ़ने पर मंदिर प्रबंध समिति ने महाकाल मंदिर कैंपस को नो मोबाइल जोन में बदलने का निर्णय लिया है। यानी अब कोई भी श्रद्धालु अपने साथ मोबाइल नहीं ले जा पाएगा। मंदिर परिसर में किसी के पास मोबाइल मिला तो जुर्माना वसूला जाएगा। हाई कोर्ट में लंबित प्रकरणों का निराकरण जल्द से जल्द किए जाने को लेकर हाई कोर्ट प्रशासन ने तीन सकारात्मक पहल की है। पहली तो यह कि सुनवाई का समय सुबह सवा दस से शाम चार बजकर पैंतालीस मिनट तक किया जाए। दूसरी पहल यह कि सप्ताह में एक दिन ऐसा हो जब किसी भी केस को आगे नहीं बढ़ाया जाए, इसे नो एडजर्नमेंट डे घोषित किया जाएगा। वहीं तीसरी पहल के तहत हाई कोर्ट में अवकाश की संख्या भी कम कर दी गई है। स्टार्टअप्स को बढ़ावा देने वाले इंदौर में कल यानी 7 दिसंबर को प्रारंभ समिट का आयोजन किया गया है। इसमें 200 से ज़्यादा स्टार्टअप शामिल होंगे। इनमें बेहतर आयाम देने वाले 10 स्टार्टअप को फंडिंग भी दी जाएगी। प्रारंभ समिट का आयोजन प्रेस्टीज प्रबंध संस्थान के यूजी कैंपस में किया जाएगा। इंदौर लॉ कॉलेज की लाइब्रेरी में मिली विवादास्पद किताब सामूहिक हिंसा एवं दांडिक न्याय पद्धति की लेखिका डॉक्टर फरहत खान परिवार समेत फरार हो गई। पुलिस उनके घर पहुंची तो दरवाजे पर ताला लटकता मिला, जिस पर गृह मंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा ने कहा कि फरहत खान की पीएचडी की डिग्री वापसी के लिए कार्यवाही होगी। लेखिका और प्रकाशक की गिरफ्तारी के लिए टीमें गठित कर दी गई हैं। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने भोपाल में पंचकर्म सुपर स्पेशलिटी एवं वेलनेस केंद्र तथा रजत जयंती ऑडिटोरियम भवन का रिमोट का बटन दबाकर लोकार्पण किया। CM Shivraj Singh चौहान ने बड़ी घोषणा करते हुए कहा कि अब मेडिकल व इंजीनियरिंग की तरह आयुर्वेद की पढ़ाई भी हिंदी में होगी। प्रदेश के ऐसे जनजातीय बहुल जिले जहां पर स्नातकोत्तर महाविद्यालय नहीं हैं, ऐसे क्षेत्रों में पीजी कॉलेज शुरू किए जाएंगे। यह निर्देश उच्च शिक्षा मंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने सोमवार को उच्च शिक्षा विभाग के विभागीय समीक्षा बैठक में कहा। उन्होंने उमरिया जिले में भी स्नातकोत्तर पढ़ाई के लिए महाविद्यालय प्रारंभ करने के निर्देश दिए। प्रदेश में पिछले 24 घंटों में कोरोना संक्रमण का एक नया केस आया है, वहीं दो मरीज ठीक हुए हैं। वर्तमान में प्रदेश में कुल एक्टिव केस छः हैं, वहीं संक्रमण दर जीरो दशमलव जीरो सात प्रतिशत और रिकवरी रेट अंठानवे दशमलव सात जीरो प्रतिशत है। कल दिन भर की प्रमुख खबरों के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए शुभ रात्रि।